हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So this side Priyanka Khanna, your biology educator. बच्चों, जैसे कि हम आपके लिए लगातार Informative Video लेके आ रहे हैं, जो हमारे स्टूडेंट अपनी डेली लाइफ में देखते हैं, आप उसको एक साइंस बेस पे उसको अप्लाई करके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, है ना। सो, आज हम आपके लिए लेके आए हैं vitamins के बारे में। Vitamins की कितने टाइप के vitamins होते हैं, उन्हें क्या-क्या कहा जाता है, उसकी कमी से क्या-क्या डिफिशियंसी डिसऑर्डर्स होते हैं, ये सारी चीज़ें हम आपको आज बताएंगे, ठीक है। तो ये एक शॉर्ट वीडियो है, एक Informative Video है, जिसको आप सब जरूर देखिए। हर एक क्लास के बच्चों के लिए इम्पॉर्टेंट है, ये पर्टिकुलर किसी कोई क्लास स्पेसिफिक नहीं है। तो बच्चों, vitamins क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। आप किसी भी क्लास में हो, लेकिन ये छोटी-छोटी बातें आपको पता होनी चाहिए, है ना। तो क्या होते हैं बच्चों vitamins? Vitamins आप देख सकते हैं, vitamins एक ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं that are generally classified as fat and the water soluble. देखिए क्या होता है, ये एक ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है, जिसको कि टू कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। आपके एक होते हैं फैट सॉल्युबल और एक होते हैं water soluble. नाम से समझ में आ रहा है, फैट सॉल्युबल और एक है जो पानी में घुल जाता है, ठीक है। सो फैट सॉल्युबल vitamins जो होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? जितने भी vitamins होते हैं उस vitamins में से कौन फैट सॉल्युबल है और कौन water soluble है। तो जो फैट सॉल्युबल है वो होते हैं आपके vitamin a, डी, ई और के। ये चार होते हैं जो आपके क्या हैं, फैट सॉल्युबल विटामिन है। फैट सॉल्युबल का मतलब है कि they are dissolve in fat, ठीक है, and accumulate in the body, मतलब जो आपकी फैटी टिश्यूज होते हैं, जो लिवर होते हैं, वहाँ पे ये डिपॉजिट हो जाते हैं, ठीक। सो ये फैट, इनको बोला ही जाता है कि they are fat soluble. और अगर हम बात करते हैं water soluble की, तो वो वाटर में घुल जाते हैं, ठीक है। सो water soluble vitamins होते हैं जो कि आपके vitamin c होता है और आपका विटामिन बी कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, जिसके कई vitamins उसके अंडर में आते हैं। तो vitamin c और विटामिन बी कॉम्प्लेक्सेस आपके क्या हैं, आप water soluble vitamins हैं। और ए, डी, ई और के क्या हैं, आपके फैट सॉल्युबल vitamins होते हैं, ठीक है। तो अगर आप बात करोगे vitamin C and the vitamin B complex है, जैसे कि विटामिन बी सिक्स, ट्वेल्व, फोलेट, ये सारे आपके water soluble हैं जो कि पानी में घुल जाते हैं before they can be absorbed by the body, मतलब इससे पहले एब्जॉर्ब हो ये वाटर में क्या होते हैं, घुल जाते हैं और देयरफॉर कैन नॉट बी स्टोर्ड नहीं होते, ठीक। So any water soluble vitamin unused by the body, अगर वो बॉडी के द्वारा अनयूज्ड हुआ है, so it is primarily lost through the urine, clear. So बच्चों, अब ये चीज़ तो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए कि vitamins कितने टाइप के होते हैं या vitamins क्या होते हैं, एक ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है।
जो कि आपके टू कैटेगरीज में डिवाइडेड होते हैं। किस किस कैटेगरीज में डिवाइडेड होते हैं? फैट सॉल्युबल, water soluble. आप कहाँ कहाँ से लेते हो ये विटामिन? प्लांट का भी सोर्स होता है, एनिमल भी सोर्स होता है। सो ये सारी चीज़ें हम लोग अब नेक्स्ट उसमें देखते हैं, ठीक। अब आता है type of vitamin. Type of vitamin में एक होता है फैट सॉल्युबल विटामिन और एक होता है आपका क्या, water soluble, जो अभी हमने पढ़ा, जो कि एक छोटे से आप एक फिगर, एक रे डायग्राम के जरिए देख सकते हैं। ए डी ई एंड के आपके फैट सॉल्युबल और vitamin C and all the B vitamin आपके क्या होगा, water soluble vitamin, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आता है बहुत इंपॉर्टेंट बात, जिसके बारे में आगे हम कोशिश करेंगे कि एक एक विटामिन के थोड़ा और डिटेल, ये कहाँ कहाँ से हमें मिलता है, किस किस सोर्सेज से हमें मिलता है, ये भी बताएंगे, ठीक है। सो आज आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे vitamin a है, आप उसे vitamin a बोलो या आप इसे किसी और किस नाम से जान सकते हो, इसको जाना जाता है रेटिनॉल के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? रेटिनॉल। तो vitamin a बोलो या फिर आप इसको रेटिनॉल बोलो, बात सेम है, क्लियर। अब अगर इसकी कमी होगी, डिफिशियंसी डिसऑर्डर इसकी हुआ तो क्या होगा? Blindness, that is the loss of the vision, vision की लॉस हो जाना, ठीक है। आंखें कमजोर होती हैं, है ना, कहते हैं कि आईज वीक हो रही है, vitamin a की कमी हो गई है। तो vitamin a की कमी मीन्स क्या होता है? ब्लाइंडनेस। कमी हो गई है, बहुत ज़्यादा हो गई है, तो blindness, that is loss of vision, ठीक है। फिर आता है विटामिन बी वन, जिसको कि कहा जाता है थायमीन बोला जाता है। आपको बोल दे कोई थायमीन नहीं समझ पाओगे, तो दोनों बातें आपको याद रखनी है। विटामिन बी वन को क्या कहा जाता है? थायमीन कहा जाता है, जिसका डिफिशियंसी जो डिसऑर्डर होता है उसको बेरी बेरी कहा जाता है। क्या होती है इसमें? Weak muscles and the severe weight loss, मतलब मसल्स का वीक हो जाना और वेट का लॉस हो जाना, that is because of the vitamin B one की डिफिशियंसी से, ठीक है। विटामिन बी टू को कहा जाता है राइबोफ्लेविन। क्या कहा जाता है? राइबोफ्लेविन कहा जाता है। तो विटामिन बी टू याद रखना है, क्या बोला जाता है? राइबोफ्लेविन, जिसको इसके डिसऑर्डर क्या होता है? एरिबोफ्लाविनोसिस होता है, जिसमें क्या होता है? पुअर डाइट एंड माउथ में सोर्स हो जाते हैं, ठीक है। फिर विटामिन थ्री कहलाता है नाइसिन, जिसका डिफिशियंसी डिसऑर्डर का नाम होता है पेलेग्रा। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट इन द सेंस कि ये बहुत जिस भी क्लास के बच्चे ना आगे किसी भी कंपटीशन में अगर आप बैठते होगे या कोई भी जब पेपर देते हो तो आपसे ये एक जनरल साइंस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। सो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये कोई क्लास स्पेसिफिक नहीं है। अगेन हम आपको रिपीट कर दें, आपको ये जनरल इन्फॉर्मेशन है that you must know about that, clear. तो क्या होता है पेलेग्रा में? डायरिया एंड डर्मेटाइटिस, ये होती है उसकी, इसकी जो, अ, सिम्टम्स होते हैं वो ये होते हैं, ठीक है। पेलेग्रा में ये चीज़ें देखी जाती हैं। तो विटामिन बी फाइव क्या है? पेंटोथेनिक एसिड इसको बोला जाता है, जिसमें क्या होता है? Asthmatic attack and the multiple sclerosis affects जो किसे करता है? ब्रेन को करता है। Yes, that is known as the paraesthesia.
विटामिन बी सिक्स को कहा जाता है पायरिडॉक्सिन, नाम याद रखिए विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहा जाता है, जिसकी डिफिशियंसी डिसऑर्डर क्या होती है, अनीमिया, जिसमें लो नंबर और लैक ऑफ ब्लड आरबीसी की कमी हो जाती है, ठीक है। विटामिन बी सेवन को कहते हैं बायोटिन, जो कि आपका डर्मेटाइटिस को कॉज करता है, जिसमें रेड और इची खिची खिची रेड इची स्किन हो जाती है, ठीक है, इचिंग होना। विटामिन बी नाइन कहा कहा जाता है folic acid, like folic acid को विटामिन बी नाइन कहा जाता है, जिसके डिफिशियंसी डिसऑर्डर से क्या होता है, डिफिशियंसी डिसऑर्डर से होता है मेगाब्लास्टिक अनीमिया, ठीक है, मेगालोब्लास्टिक अनीमिया, जहाँ पे इमेच्योर आरबीसी होते हैं in the bone marrow, clear. So इसके डिफिशियंसी डिसऑर्डर को क्या कहा जाता है, megaloblastic anaemia. Vitamin B twelve को क्या कहा जाता है, साइनोकोबा साइनोकोबालामाइन, दैट इज इसकी डिफिशियंसी डिसऑर्डर्स होता है पर्नीशियस अनीमिया, और इसमें क्या होता है, एबनॉर्मली एब्जॉर्ब होता है इन द स्मॉल इंटेस्टाइन में, एबनॉर्मल एब्जॉर्प्शन होना, नॉर्मल नहीं बल्कि एबनॉर्मल एब्जॉर्प्शन होना, ठीक है। vitamin c को कहा जाता है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक, जिसके में क्या होता है, स्कर्वी, डिफिशियंसी डिसऑर्डर से स्कर्वी, जहाँ पे bleeding gums and swollen joints क्या होते हैं, ब्लीडिंग गम्स होते हैं और जॉइंट्स क्या हो जाते हैं, स्वेलन हो जाते हैं। vitamin d जो कि बहुत कॉमन है, कैल्सीफेरॉल नाम से जाना जाता है, जिसकी डिफिशियंसी डिसऑर्डर क्या होती है, रिकेट्स होते हैं, जहाँ पे बोन्स वीक हो जाती हैं नियर द जॉइंट, जॉइंट्स के पास जो बोन्स होती हैं वो वीक हो जाती हैं, ठीक है। vitamin e कहलाता है टोकोफेरॉल, जहाँ पे क्या होता है, जिसकी डिफिशियंसी डिसऑर्डर से क्या होता है, हीमोलाइटिक अनीमिया, और यहाँ पे faster depletion of RBC from the body, body से फास्टर आरबीसी का डिप्लीशन होता है, ठीक। विटामिन के को कहते हैं फाइलोक्विनोन, जिसकी डिफिशियंसी डिसऑर्डर होता है ब्लीडिंग डायथेसिस, जहाँ पे irregular and slow blood bleeding and clotting, ठीक है, जहाँ पे क्या होता है, इरेगुलर होता है और स्लो होता है क्या, ब्लीडिंग, ब्लड का bleeding and clotting, that is known as the bleeding diathesis, clear. So ये है बच्चों, हो सकता है कि तुरंत नहीं याद होगा, आप इसको बार बार पढ़ो, बार बार देखो, बार बार सुनो, याद हो जाएगा। इंपॉर्टेंट होता है vitamins और vitamins के जो और नाम होते हैं कि अगर हमने vitamin a बोला तो उसका दूसरा नाम क्या है, रेटिनॉल, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। विटामिन बी वन बोला है तो उसका नाम होता है थायमीन। vitamin d आप बहुत ज़्यादा सुनते हो जिसको कहा जाता है कैल्सीफेरॉल। vitamin c जिसको सुनते हो उसको एस्कॉर्बिक एसिड। तो ये एक कॉमन नेम है, ठीक है, आपको ये नाम भी पता होने चाहिए, कॉमन इन द सेंस कि इसके ये नाम है जो आपको पता होने चाहिए अलॉन्ग विद कि vitamin a, विटामिन बी, इन सब के अलावा, ठीक है। सो इससे क्या-क्या डिफिशियंसी डिसऑर्डर है ये भी आपको पता होने चाहिए। तो बच्चों इसी तरीके से आप हमारे चैनल में लगातार बने रहो, जहाँ पे आपको इस तरीके के Informative Videos लगातार मिलती रहेगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, नेक्स्ट Informative Video के साथ। Till then bye bye, take care.